नमस्कार दोस्तों, मैं विष्णु शर्मा। आज हम बात करने वाले हैं Reet level 2 language one English, जो कि 2021 का पेपर है। Reet 2021 level 2 language 1 English में क्या क्वेश्चन आए थे, किस लेवल के क्वेश्चंस थे, आज हम उन पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे जो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, read the following passage and answer the question number 1 2 3। Level 1 का जो सिलेबस है आपको अच्छे से पता होगा कि उसमें लिटरेचर का पार्ट नहीं है, और लैंग्वेज 1 की बात कर रहे हैं आज हम। लैंग्वेज 2 की बात करें तो वहां पर लिटरेचर का पार्ट थोड़ा सा आ जाता है। बस एक चीज यहाँ पर और लैंग्वेज 2 में सिमिलर है, that is phonetic symbols और फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन, ये दोनों में सिम-, अ, सिमिलर है। बाकी लैंग्वेज 1 में हम ग्रामर पोर्शन को ज़्यादा देखते हैं और लैंग्वेज 2 में हम इंग्लिश ग्रामर के साथ साथ हमें लिटरेचर का पार्ट भी वहाँ पर मिलता है। साथ ही साथ फोनेटिक्स सेम है और प्रिंसिपल्स मेथड्स सेम है। तो ये जो पैसेज दिख रहा है आपको, इसमें से वोकैबुलरी से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, वर्ड फॉर्मेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सिनोनिम्स एंटोनिम्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं पैसेज अपने सामने। Not only are the cities, forts, palaces, gardens and temples spectacular, यहीं पर अंडरलाइन कर लेते हैं, स्पेक्टेकुलर कोई वर्ड ही नहीं है, स्पेक्टेकुलर एक वर्ड है, spectacular. Each proves to be a rewarding, rewarding experience, rewarding experience. Rewarding क्या है यहाँ पर? विशेषण है, एडजेक्टिव है। In itself but also they keep you absorbed for long hours at a stretch. ये आपका पैसेज था। इसमें से वर्ड्स जो है वोकैबुलरी वाला पार्ट है, वहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। Dash is the antonym of rewarding. Rewarding का विलोम शब्द हमसे पूछा गया है, एंटोनिम पूछा गया है। रिवॉर्डिंग का विलोम शब्द हमसे पूछा गया है। रिवॉर्डिंग यानी पॉजिटिव वर्ड है, अच्छा वर्ड है। बेनिफिटिंग भी पॉजिटिव वर्ड है, ये इसका आंसर नहीं हो सकता। रिवॉर्डिंग अवॉर्डिंग लगभग सेम होते हैं। उल्टा हो गया, किसी को रिवॉर्ड मिलता है और किसी को पनिशमेंट मिलता है। किसी को रिवॉर्ड मिलता है और किसी को क्या मिलता है, पनिशमेंट मिलता है। जैसे आज ही बात करें, रिसेंटली जो हाल ही में हुआ है, विनेश जो फोगाट थी उसको ओलंपिक से, ओलंपिक के फाइनल से बाहर कर दिया है। क्यों? क्योंकि 100 ग्राम्स, केवल 100 ग्राम्स ओवरवेट आ रहा था, केवल 100 ग्राम ओवरवेट के कारण विनेश फोगाट को ओलंपिक से बाहर कर दिया। तो क्या मिला उसको? रिवॉर्ड मिला या पनिशमेंट मिली? क्या मिली? पनिशमेंट। तो इसका क्या हो गया, ये ऑपोजिट वर्ड हो गया। रिवॉर्डिंग का ऑपोजिट क्या हो गया, पनिशिंग। नेक्स्ट बात करें the correct spelling, वहां पर स्पेक्टेकुलर दे रखा है, स्पेक्टेकुलर कोई वर्ड ही नहीं है, स्पेक्टेकुलर एक वर्ड होता है, स्पेक्टेकुलर, स्पेक्टेकुलर।
देखो स्पेक्ट ये वर्ड गलत है, स्पेक्टाकुलर के आता ही नहीं है, सी आता है, यहाँ भी के है, तो अपना आंसर क्या होना चाहिए? स्पेक्टिकुलर। तो इस तरह से ये क्वेश्चन है वोकैबुलरी से, या तो आपसे स्पेलिंग पूछ सकता है, सिनोनिम्स एंटोनिम्स पूछे जा सकते हैं, वन वर्ड आपसे पूछा जा सकता है, आपसे वर्ड फॉर्मेशन करवाया जा सकता है, शब्द का निर्माण भी आपसे करवाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस ना बोल के हमें क्या बोलना चाहिए इसको? एक्सपीरियंस। चलिए एक्सपीरियंस क्या है, सिंपल सी ट्रिक आपको समझाता हूं मैं। नाउन या नाउन छोड़ो, नाउन तो क्या हो जाएगा डायरेक्ट, इसका आंसर है ही नाउन। बात करें कि वर्ड्स, कोई भी ऐसे वर्ड्स एंड विद, ऐसे शब्द जो एंड होते हैं सीई से, किससे एंड होते हैं? सीई से। ऐसे सभी वर्ड्स जो सीई से एंड होते हैं, all those words are noun, वो सभी वर्ड्स क्या होते हैं? नाउन होते हैं। ऐसे सभी शब्द जो सीई से एंड होते हैं क्या होते हैं? नाउन होते हैं। जैसे यहां पर हो गया एक्सपीरियंस, ऐसे ही और कोई वर्ड आप याद करना चाहें तो याद कर लें, जैसे इंटेलिजेंट है तो इंटेलिजेंट एक एडजेक्टिव है और इंटेलिजेंस क्या है? नाउन है। ऐसे ही ब्रिलियंट है तो ब्रिलियंस है, ब्रिलियंट एडजेक्टिव है, विशेषण है, और ब्रिलियंस क्या है? नाउन है। तो कोई भी ऐसा वर्ड जो सीई से एंड होता हो, ऐसे सभी वर्ड्स किस कैटेगरी में आते हैं? नाउन की कैटेगरी में आते हैं। और यही हमसे पूछा है एक्सपीरियंस क्या है, क्या ये प्रोनाउन है, क्या ये एडवर्ब है, क्या ये एडजेक्टिव है, क्या ये नाउन है। देन सिंपल सी बात है, अगर ये वाला लॉजिक आपको याद है कि यार सीई से एंड हो रहा है, कंफर्म नाउन है, कुछ देखने की जरूरत नहीं है, आंसर क्या हो जाएगा अपने आप नाउन। ठीक बात। इसी का उल्टा अगर बात करें, कोई वर्ड ईएनटी या एएनटी से एंड हो रहा हो, ऐसे सभी वर्ड्स जो ईएनटी या एएनटी से एंड होते हैं, ऐसे सभी वर्ड्स क्या होते हैं? एडजेक्टिव होते हैं। क्या होते हैं? एडजेक्टिव होते हैं, यानी विशेषण होते हैं। तो अब नेक्स्ट कोई क्वेश्चन आ जाए विशेषण से, तो आप ये ढूंढ लेना कि लास्ट में ईएनटी है एएनटी। ऐसे तो खैर बहुत सारे और वर्ड्स हैं, हजारों लाखों वर्ड्स हैं, लेकिन एक ट्रिक है कि ईएनटी और एएनटी से कोई वर्ड आ जाए तो डायरेक्टली सोचने की जरूरत नहीं है, क्या है सर वो, वो होगा एडजेक्टिव, वो होगा विशेषण। क्लियर बात हो गई। चलिए moving to the next question, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। द ड्राइवर, अब चारों ऑप्शन देख लो, ड्राइव्स, टर्न्स, मूव्स, ड्रॉ। चलिए चारों वर्ब्स हैं, यानी क्वेश्चन जो पूछा गया है वो वर्ब वाले पार्ट से क्वेश्चन पूछा गया है, यानी टेंस वाले पार्ट से अपने पास क्वेश्चन है। चलिए टेंस वाले पार्ट से क्वेश्चन है, सबसे पहले जब भी टेंस का क्वेश्चन आएगा अपने को सेंटेंस में क्या ढूंढना है? समय ढूंढना है, टाइम ढूंढनी है, टाइम एडवर्बियल ढूंढना है।
ठीक है कि टाइम क्या दिया हुआ है सेंटेंस में। अगर टाइम हमें मिल जाता है तो इजीली हम टेंस का पता लगा लेंगे और साथ ही साथ हमें वर्ब जो फिल करनी है उसका भी आसानी से हम अंदाजा लगा पाएंगे। किससे? केवल टाइम से। या तो टाइम होना चाहिए या कंडीशन होनी चाहिए। तो जब हम टेंस पढ़ेंगे तो सारे टाइम एडवर्बियल्स याद करेंगे, साथ ही साथ कंडीशन बेस्ड क्वेश्चन भी हम करेंगे, जिससे कि डायरेक्टली हम अंदाजा लगा सके इसमें ये टेंस है, इसमें ये वर्ब आनी चाहिए। चलिए बात करते हैं the driver dash the taxi, driver ना भाई टैक्सी चलाई, ड्राइवर टैक्सी चलाता ही है, to the right, right side on the first turn yesterday. क्या आ रहा है? यस्टरडे। यस्टरडे मतलब सिंपल सी बात है, कौन सा टेंस है? पास्ट। और पास्ट में भी कौन सा टेंस होता है यस्टरडे से? Past simple. और पास्ट सिंपल जो टेंस है वहां पर अगर अफर्मेटिव सेंटेंस अपने पास है, पॉजिटिव सेंटेंस अपने पास है, तो हम वर्ब की सेकंड फॉर्म यानी past form of the verb हम काम में लेते हैं। तो ड्राइव्स क्या है? ये तो base form of the verb है जिसमें एस ई एस लगा हुआ है, ये गलत हो गया। टर्न में भी एस लगा हुआ है, सेम है, ये भी गलत हो गया। मूव में भी एस लगा हुआ है, ये भी गलत हो गया। यानी तीनों जो वर्ब है ये कौन से टेंस से रिलेटेड है सर, ये तो बता दो। ये रिलेटेड है प्रेजेंट सिंपल से। Base form of the verb है और उसमें क्या लगा हुआ है? एस ई एस, यानी सिंगुलर फॉर्म है वर्ब की। तो बचा क्या अपने पास ऑप्शन? ड्रॉ। ड्राइव की सेकंड फॉर्म क्या होती है? ड्रॉ। एंड थर्ड फॉर्म क्या होती है बताओ कमेंट करके। डीआर लिख दिया मैंने, जल्दी से सभी को कमेंट करना है, कमेंट कर देना आप। Driven, drive, drove, driven, drive, drove, driven. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, जब भी हमें टेंस के क्वेश्चन आए या कंडीशनल क्वेश्चंस आए या डायरेक्ट डायरेक्ट के क्वेश्चन आए, पैसिव वॉइस के क्वेश्चन आए, सबसे पहली जो चीज हमें याद होनी चाहिए उस टॉपिक को सॉल्व करने के लिए, उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, the first thing is verb, कि कितनी वर्ब्स हमें याद हैं। How many verbs do we have in our mind, कितनी वर्ब्स है आपके दिमाग में, ये आपको पता होना चाहिए। 100, 200, 300, 400, 500, 600, कितनी वर्ब्स आपको याद है। जितनी ज्यादा वर्ब्स आपको याद होंगी उतना अच्छे से आप इंग्लिश के क्वेश्चन को समझ पाओगे और सॉल्व कर पाओगे। तो आज ही वर्ब याद करना आप स्टार्ट कर दो। अच्छी अच्छी वर्ब्स, ये नहीं go went gone play played played, नहीं, अच्छी अच्छी वर्ब्स आपको याद करनी। तो डायरेक्टली इसका आंसर अगर आपको ड्रॉ पता ही नहीं होता यार ड्रॉ क्या है, तो कैसे सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को? तो ड्राइव, ड्रॉ, ड्रिवन, अब आपको पता चल गया सेकंड फॉर्म है ड्रॉ और पास्ट टेंस है, यस्टरडे आ रहा है, we to लगाना है, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगानी है, ड्रॉ we to है। क्लियर? क्वेश्चन एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड में खत्म। ये कब खत्म होगा, कब ऐसा होगा? जब हमें वर्ब याद होगी। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, दे लव ईटिंग। आपके टॉपिक में है कि आपसे क्वेश्चन बनवाए जाएंगे, फ्रेमिंग क्वेश्चन नाम का आपके टॉपिक है किसी यूनिट में। <clears throat> They love eating mangoes.
वो पसंद करते हैं आम खाना। आम का मौसम था, आम आपने भी खाए होंगे। कोई वे लोग थे, थर्ड पर्सन थे, उनको भी भाई आम खाना बहुत ज्यादा पसंद था। तो सामने वाला प्रश्न करेगा यार उनको क्या खाना पसंद था, ये तो करेगा, या उनको क्या पसंद था। प्रश्न में डायरेक्टली सेंटेंस में क्या बोला है, दे लव, उनको पसंद था क्या काम करना, ईटिंग खाना। किसको खाना पसंद था, मैंगोज को खाना पसंद था। दो चीजें हैं अपने पास वर्ब के बाद, ईटिंग है और मैंगोज है। तो जब अपना क्वेश्चन बनेगा तो क्वेश्चन में भी ये इस चीज से रिलेटेड क्वेश्चन होना चाहिए। एक तो क्वेश्चन ये हो गया व्हाट डू दे ईट, वो क्या खाते हैं, बहुत सारी चीजें खाते हैं, लेकिन क्या खाना पसंद है ये मेन इंपॉर्टेंट बात है। खाते तो सभी बहुत सारी चीजें, रोटी सब्जी चाउमीन है, रसगुल्ले, गुलाब जामुन, घेवर का सीजन चल रहा है घेवर, लेकिन क्या खाना पसंद है, पसंद की बात हो रही है, तो पसंद तो इसमें है ही नहीं ऑप्शन में, तो ये गलत हो गया, ठीक है। और क्या वाला आंसर निकालना है, यानी आपको ऑब्जेक्ट निकालना है सेंटेंस का, क्या आपको निकालना है, ऑब्जेक्ट ही तो गायब कर रहे हो आप। तो जब ऑब्जेक्ट गायब होगा तो क्वेश्चन हाउ से नहीं बनेगा, क्वेश्चन बनेगा व्हाट से। What do they love eating, eating में उनको क्या पसंद है, खाने में उनको क्या पसंद है, किस चीज से वो प्यार करते हैं खाने में, क्या चीज फेवरेट है उनकी। तो ये अपना क्वेश्चन हो गया what do they love eating. <clears throat> अब आप बोलेंगे सर देखो वैसे तो चारों में ही डू है, एक में डिड वगैरह होता तो थोड़ा सा कंफ्यूजन भी हो सकता था। सिंपल सी बात है, लव यहाँ पर क्या है, बेस फॉर्म है, बेस फॉर्म है ऑफ द वर्ब. अब base form of the verb दी गई है तो इसका जो क्वेश्चन बनेगा डू से बनेगा। अगर सिंगुलर है कहने का मतलब है आगे आपका सब्जेक्ट, तो फिर क्वेश्चन बनेगा किससे, डज से क्वेश्चन बनेगा। किससे क्वेश्चन बनेगा, डू या डज से। जब base form of the verb से या present form of the verb से जब क्वेश्चन बनाते हैं तो डू डज से क्वेश्चन बनाते हैं। वी टू वर्ब की सेकंड फॉर्म वाला सेंटेंस होता तो हम क्वेश्चन बनाते किससे, डिड से क्वेश्चन बना लेते, क्या ही फर्क पड़ता है। तो ये सारी चीजें अपने को सीखनी है, क्वेश्चन बनाना भी अपने को आना चाहिए। डायरेक्ट सेंटेंस पढ़कर उसका टेंस बता दिया नहीं, उसका क्वेश्चन बनाना भी आना चाहिए। हेल्पिंग वर्ब वाला क्वेश्चन भी बनाना आना चाहिए और डब्ल्यू एच वर्ड वाले क्वेश्चन बनाना भी अपने को आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। पैकेट्स यहीं देख लेते हैं। पैकेट्स में क्या लगा हुआ है, एस, यानी ये क्या है, प्लूरल है। ये क्या है भाई, प्लूरल नाउन है, बहुवचन नाउन है, ठीक है। तो अब इससे पहले जो अपने को डिटरमिनर चाहिए, इससे पहले जो अपने को क्या चाहिए, डिटरमिनर चाहिए, वो प्लूरल वाला चाहिए। केवल हाउ अकेला किसी काम का नहीं है। दो चीज आपको सिखाता हूं, एक तो हाउ मैनी है। हाउ मैनी मतलब कितने, हाउ मैनी हमेशा क्या लेता है, प्लूरल नाउन लेता है। हाउ मैनी हमेशा क्या लेता है, प्लूरल नाउन लेता है। और हाउ मच हमेशा अनकाउंटेबल नाउन लेता है, अनकाउंटेबल नाउन लेता है, ठीक है। हाउ मैनी, मैनी मतलब होते हैं, हाउ मैनी मतलब कितने पैकेट्स, और हाउ मच मतलब होता है कितना दूध, कितना पानी, ठीक है। इस तरह से कितना कितनी।
कितनी नॉलेज है उसको, कितने नॉलेज है उसको, ऐसा नहीं बोल सकते, कितनी नॉलेज है यानी हाउ मच नॉलेज। जब अनकाउंटेबल सेंस में बात होगी हम यूज करेंगे हाउ मच, और जब प्लूरल सेंस में बात होगी तो हम यूज करेंगे हाउ मेनी। तो हाउ मेनी प्लूरल है यहाँ पर, पैकेट्स आ गया, अपना आंसर क्या होना चाहिए, हाउ मेनी अपना आंसर होना चाहिए। How many packets of biscuits, biscuit के कितने packets did the canteen owner give you for R S ten. दस रुपए में कितने पैकेट्स आपको दे दिए, दो ही पैकेट आते हैं पार्ले जी के, तो ओरियो का तो एक ही आता है। तो हाउ मेनी पैकेट्स, कितने पैकेट्स दिए, दो दो वाले लेंगे तो पांच आते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अब आ गया अपना पार्ट, आ गया अपना प्रिंसिपल्स एंड मेथड्स वाला पार्ट आ गया। Language learning is essentially a habit forming process. ये जब हम प्रिंसिपल स्टार्ट करेंगे तो ये डेफिनेशन अपने को लिखनी भी है, याद भी करनी है। देखो 2021 में पूछी भी गई। लैंग्वेज लर्निंग क्या है कि हैबिट फॉर्मिंग प्रोसेस है, ठीक है। तभी बच्चा, जैसे अपनी हैबिट है, बचपन से हम मदर टंग सीख रहे हैं, अपनी हैबिट में आ गई है। आज किसी से भी हम कैसे भी वर्ड्स यूज कर सकते हैं और कितनी भी लंबी बात कर सकते हैं अपनी मदर टंग में। ऐसे ही अगर अपने को इंग्लिश लैंग्वेज सीखनी है, बच्चों को दूसरी language, second language, third language सिखानी है, तो लैंग्वेज क्या है, एक हैबिट फॉर्मिंग प्रोसेस है। एक हैबिट फॉर्मिंग प्रोसेस से आसानी से हम किसी भी लैंग्वेज को सीख सकते हैं, बस हम उसको एक हैबिट बना लें। अ प्रोसेस ड्यूरिंग विच, एक ऐसी प्रोसेस जिसके दौरान भी एक्वायर न्यू हैबिट्स, जिसके दौरान हमें नई हैबिट्स एक्वायर होती है। कॉटेड बाय, ये चीज किसने कॉट करी है, ऐसा किसने कहा है? क्या ब्रूस ने कहा है, क्या प्लानर ने कहा है, क्या पी गरी ने कहा है, या रॉबर्ट पॉल ने कहा है? किसने कहा है? प्लानर ने कहा है। सीधे सीधा आंसर है, इसमें कोई बहसबाजी वाली बात नहीं है, फैक्चुअल क्वेश्चन है। किसने कहा है? ये प्लानर ने कहा। जैसे आप बोलो करो मरो का नारा किसने दिया, तो आपको पता है किसने दिया, एक ही आंसर होगा फैक्चुअल। ये भी फैक्चुअल क्वेश्चन था। अगला, makes English language learning effective and systematic. कौन सी चीज ऐसी है जो इंग्लिश लैंग्वेज की लर्निंग को इफेक्टिव तो बनाती ही बनाती है, साथ ही साथ उसको सिस्टमैटिक भी बनाती है। सिस्टमैटिक बनाने के लिए सबसे पहले टीचर क्या करता है, मैटर को सिलेक्ट करता है कि कौन सी क्लास तक के बच्चों को क्या-क्या चीजें मुझे पढ़, आ, मुझे पढ़ानी है। जैसे सिक्स टू एट मुझे इंग्लिश पढ़ानी है, तो सबसे पहले मैं मेरा मैटर सेलेक्ट करूंगा, ठीक है। सबसे पहले कौन सा वाला पार्ट आता है, सिलेक्शन वाला पार्ट आता है। फिर मैं डिवाइड करूंगा ग्रेडेशन में, उसको ग्रेड वाइज में उसको डिवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो सिलेक्शन एंड ग्रेडेशन दो प्रिंसिपल्स हैं, जब हम इनको पढ़ेंगे तो अच्छे से इनके बारे में हम लिखेंगे। सिलेक्शन और ग्रेडेशन से क्या होता है, लैंग्वेज जो लर्निंग है इफेक्टिव तो बनती ही बनती है, साथ ही साथ सिस्टमैटिक भी रहती है, सिस्टम में भी रहती है, जिसे हर तरीके का बच्चा लैंग्वेज लर्न कर पाता है। अपने को पता है क्लासरूम एक डाइवर्स सिचुएशन है, डाइवर्स कल्चर होता है क्लासरूम में, काफी सारे स्टूडेंट्स होते हैं, काफी सारे चिल्ड्रन बच्चे अपने सामने हैं, लर्नर्स अपने सामने हैं, एक्चुअल वर्ड लर्नर हमें यूज करना चाहिए, लर्नर अपने सामने है, तो उनको डिफरेंट डिफरेंट उनके माइंड्स हैं।
तो जो आपकी टीचिंग है वो उनके माइंड के अकॉर्डिंग ही होनी चाहिए, उनकी एज के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, उनके लेवल ऑफ लर्निंग के अकॉर्डिंग आपकी टीचिंग होनी चाहिए, तब जाके आपकी टीचिंग के जो गोल हैं वो अचीव कर पाओगे आप। ठीक है, तो सिलेक्शन और ग्रेडेशन याद रखना क्या करते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज लर्निंग को इफेक्टिव और सिस्टमेटिक बनाते हैं। Which of the following methods of teaching English in India, Bharat की बात चल रही है, सेव्स टाइम बचाते हैं, मेहनत बचाते हैं, एनर्जी बचाते हैं ऑफ द टीचर। अगर टीचर बाइलिंगुअल मेथड से पढ़ाता है, कौन से मेथड से पढ़ाता है? बाइलिंगुअल मेथड से अगर टीचर पढ़ाता है, दो लैंग्वेज टीचर यूज कर रहा है, एक बच्चे की मदर टंग यूज कर रहा है और एक जो लैंग्वेज पढ़ाना चाहता है जिसको हम टारगेट लैंग्वेज बोलते हैं। The language being taught is called target language. जिस लैंग्वेज को हम पढ़ा रहे हैं उस लैंग्वेज को हम टारगेट लैंग्वेज बोलते हैं। क्वेश्चन आया हुआ है, आज आ सकता है। तो इंडिया में अगर अपने को टाइम, लेबर और एनर्जी बचानी है तो बच्चे को समझाने के लिए कौन सा मेथड सबसे ज्यादा इफेक्टिव माना जाता है, वो माना जाता है बाइलिंगुअल मेथड। क्लियर बात है। अगला question, reading the headlines of a newspaper. देखो न्यूज़पेपर को पूरा ना पढ़कर आप क्या पढ़ रहे हैं, हेडलाइन पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि न्यूज़पेपर आपको फास्ट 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 पढ़ना होता है, कोई स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन आप नहीं निकाल रहे हैं, केवल न्यूज़पेपर की हेडलाइंस हेडलाइंस आपको पढ़नी है। तो दो चीज होती है अपने पास, एक होती है स्किमिंग, एक होती है स्कैनिंग। स्कैनिंग कब करते हैं हम? जब हमें कोई स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन निकालनी हो, स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन या किसी फैक्ट के बारे में हमें न्यूज़पेपर को ढूंढना है, न्यूज़पेपर के अंदर ढूंढना है, फटाफट फटाफट हम पढ़ेंगे, यार वो न्यूज आई थी उसमें ये था, ये मर्डर था, कहाँ है, फटाफट फटाफट ढूंढ के ये रहा मर्डर। तो हमने क्या काम किया, स्कैनिंग का काम किया। अगर अपने को क्या करना है, उसकी जिस्ट तैयार करनी है या उसकी समरी तैयार करनी है या हमें उसको फास्ट पढ़ना है, ऊपर ऊपर से पढ़ना है, तो हमें कौन सा वाला मेथड काम में लेना है, रीडिंग का स्कीमिंग वाला मेथड काम में लेना होता है। तो दो मेथड है पढ़ने के, स्कीमिंग और स्कैनिंग। स्कैनिंग जब हमें कोई फैक्ट निकालना हो, पर्टिकुलर कोई इंफॉर्मेशन निकालनी हो, स्पेसिफिक जानकारी हासिल करनी हो, तब हम स्कैनिंग करते हैं। और उसका जिस्ट निकालना हो, समरी तैयार करनी हो, फटाफट उनको पढ़ना हो, ठीक है, रीडिंग लगानी हो, तब हमें कौन सा मेथड काम में लेना होता है, स्कीमिंग काम में लेना होता है। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अगला, which of the following is a criterion for text book selection of English language? English language के लिए अगर टेक्स्ट बुक हम सिलेक्ट कर रहे हैं तो उसका क्या क्राइटेरिया होना चाहिए? अगर हम बात करें तो वेरियस लैंग्वेज है, वेरियस लैंग्वेज आइटम्स हैं इन नेचुरल कंटेक्स्ट। टेक्स्ट बुक का क्या रोल है? एक टेक्स्ट बुक जो है इंग्लिश लैंग्वेज की, उसमें वेरियस लैंग्वेज आइटम्स।
अलग अलग लैंग्वेज आइटम्स आपको मिल जाएंगे। जैसे आप मान लीजिए एक चैप्टर आप रीड कर रहे हैं, चैप्टर के अंदर आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे, वन लाइनर क्वेश्चन मिल जाएंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल जाएंगे, फैक्चुअल क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, वहां पर ऐसे टाइप क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, है ना। वहीं पर वोकैबुलरी वाली चीज भी आपको लेसन में मिल जाएगी, ठीक है। वहीं पर मैचिंग वाले क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे, काफी तरह के लैंग्वेज आइटम्स आपको मिल जाएंगे और उनको किस रूप में वहां दिया गया होता है, नेचुरल कंटेक्स्ट में, जिससे बच्चा आसानी से उसको समझ सकता है। शॉर्ट स्टोरीज विद मॉरल्स, क्या इसलिए टेक्स्ट बुक पढ़नी चाहिए उसको, उसमें शॉर्ट स्टोरी होती है मॉरल्स के साथ? नहीं। रिलीजियस टीचिंग्स, ये तो कोई पर्टिकुलर चीज तो कभी हो ही नहीं सकती, इसको तो आप आंसर लगा ही नहीं सकते। धार्मिक शिक्षण होता है क्या, इसलिए नहीं, गलत बात। केवल ग्रामर की एक्सरसाइज होती है क्या? नहीं, मैंने आपको समझाया वेरियस लैंग्वेज आइटम्स एक टेक्स्ट बुक में होने चाहिए और होते हैं। सो, क्या आंसर होना चाहिए? Various language items in natural context, इसलिए टेक्स्ट बुक हम सिलेक्ट करते हैं। आगे बात करें, ओवर यूज तो किसी का भी भाई काम का नहीं है। ओवर यूज कर रहे हैं आप टीएलएम का, टीचिंग लर्निंग मटेरियल। टीएलएम मतलब क्या है? Teaching learning, teaching learning, M मतलब मटेरियल। आप चार्ट्स यूज कर रहे हैं, आप कोई बोर्ड यूज कर रहे हैं, आप टीवी यूज कर रहे हैं, आप और कोई काफी सारी चीजें यूज कर रहे हैं, आप छोटे-छोटे पर्चे बना के बच्चों को बांट रहे हैं, कोई गेम्स खिला रहे हैं, सारे दिन भर यही काम कर रहे हैं, महीने भर यही काम कर रहे हैं, दो महीने यही काम कर रहे हैं, आपका कोर्स हो रहा ना बच्चा बुक्स में से कुछ पढ़ पा रहा है, ना बच्चा एक्स्ट्रा कुछ कर पा रहा है, केवल आपकी ये लैंग्वेज टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स ही चले जा रहे हैं। कभी क्या यूज कर रहे हो आप, कभी क्या यूज कर रहे हो, कभी क्या यूज कर रहे हो। इससे क्या होगा, बच्चा एक ही तरह की चीजें करता रहेगा ना, तो क्या हो जाएगा, क्लासरूम बोरेडम बन जाएगा, बोरिंग सा आपका क्लासरूम हो जाएगा और बोरिंग सी आपकी टीचिंग हो जाएगी। तो टेक्स्ट बुक की आप, भी आपको पढ़ानी चाहिए, ग्रामर भी आपको पढ़ाना चाहिए, टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स भी आपको साथ साथ यूज करने होते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल वही यूज कर रहे हैं, केवल वही चीज यूज करेंगे तो टीचिंग क्या बन जाती है, बोरेडम सी बन जाती है, यानी बोरिंग बन जाती है। ठीक है, हाँ, अगर यहां पर थोड़ा सा यूज होता, a little, a little use of TLM, तो हम क्रिएट इंटरेस्ट, प्रमोट्स लर्निंग, ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते थे। अगला कॉन्टिन्यूअस इवैल्यूएशन। कॉन्टिन्यूअस यानी क्या होता है, लगातार। कॉन्टिन्यूअस यानी क्या होता है, लगातार बच्चे का इवैल्यूएशन हम करते रहते हैं। तो उस लगातार को ही दूसरे शब्द में क्या बोलते हैं, सक्सेसिव बोलते हैं। लगातार को ही हम दूसरे वर्ड में क्या बोलते हैं, सक्सेसिव बोलते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा कि कॉन्टिन्यूअस इवैल्यूएशन का दूसरा नाम क्या है, सक्सेसिव इवैल्यूएशन इसका नाम है। आगे बात करते हैं, dash developed multiple choice test. Multiple choice test किसने डेवलप की है? फैक्चुअल क्वेश्चन है, डायरेक्टली आपको क्या लगाना है, बेंजामिन डी वुड। ये कहां से थे? अमेरिकन थे, अमेरिकन रिसर्चर थे।
अमेरिकन रिसर्चर थे, काफी रिसर्च करी इन्होंने और मल्टीपल चॉइस टेस्ट वाले क्वेश्चंस अपने को दिए। कौन थे? बेंजामिन डी वुड। क्लियर है? फैक्चुअल क्वेश्चन था, आगे बढ़ते हैं। द क्वेश्चंस ऑन एंटोनिम्स और सिनोनिम्स। अगर हम बच्चों से सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के क्वेश्चन पूछते हैं तो वो किस कैटेगरी में आते हैं? क्या वो रीडिंग में आते हैं, क्या वो लिसनिंग में आते हैं? सीधी सीधी बात है, वोकैबुलरी टेस्ट में आते हैं। बहुत इजी क्वेश्चन था, लगभग सभी बच्चों के सही गया है, 99% बच्चों के क्वेश्चन सही गया होगा। सही जाना भी चाहिए था, इतना इजी अगर आप गलत करके आएंगे तो आप टीचर कैसे बनेंगे, शिक्षक कैसे बनेंगे? Read the following sentence and answer the questions. 16, 17, 18 number का question. It is also recognised, हम अंडरलाइन कर लेते हैं, it is also recognised as a paradise, स्वर्ग होता है, of migratory birds from China. तीन वर्ड है, माइग्रेटरी, रिकॉग्नाइज्ड और पैराडाइज। आगे बढ़ते हैं, क्या क्वेश्चन है इनसे। पैराडाइज का सिनोनिम, पैराडाइज मतलब क्या होता है? स्वर्ग होता है। पैराडाइज मतलब क्या होता है? स्वर्ग होता है। स्वर्ग का सीधा सा सिनोनिम सब बच्चों को याद है, हेवन। हेवन यानी भी स्वर्ग होता है। माइग्रेटरी, माइग्रेटरी मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। पक्षी आते ही हैं, चाइना से भी आते हैं, बाहर से भी आते हैं, पता नहीं कौन कौन से देश से पक्षी इधर उधर उड़ते जाते हैं। तो माइग्रेटरी का क्या मतलब है? That moves from one habitat to another according to the season. Season के अकॉर्डिंग एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना माइग्रेटरी वर्ड की कैटेगरी में आता है। माइग्रेशन जिसको हम बोलते हैं। The noun form of recognised, recognised, recognise, ये इसकी वर्ब हो गई। क्या हो गई ये? इसकी वर्ब हो गई। अब ई हटाकर हम आई ओ एन अगर इसमें ऐड कर देंगे या टी आई ओ एन हम ऐसे वर्ड में ऐड कर देंगे तो क्या बन जाता है? नाउन बन जाता है। I N G नहीं होगा, I N G वाला नाउन नहीं होगा। रिकॉग्नाइज जेड ई या एस ई दोनों का प्रोनाउंसिएशन सेम है, तो ये क्या है? वर्ब है, ये भी अपना आंसर नहीं। क्या ढूंढना है? नाउन फॉर्म ढूंढनी। अच्छा, बी एल ई जिसके लास्ट में आता है वो हमेशा एडजेक्टिव होता है, विशेषण होता है, ये भी अपना आंसर नहीं है। बचा क्या? रिकॉग्निशन। रिकॉग्निशन क्या हो गया? रिकॉग्निशन। रिकॉग्निशन यानी क्या होती है? पहचान, आइडेंटिटी यानी रिकॉग्निशन। तो सिंपल सा नाउन क्या है? रिकॉग्नाइज्ड का रिकॉग्निशन। अगला, the dash the way the more. देखिए ध्यान देंगे, दो सेंटेंस है, अगर दूसरे सेंटेंस के स्टार्टिंग में कंपैरेटिव डिग्री है, दूसरे सेंटेंस के स्टार्टिंग में कंपैरेटिव डिग्री है, तो फर्स्ट सेंटेंस के पहले भी क्या होगी? कंपैरेटिव डिग्री होनी चाहिए। यहां कंपैरेटिव है, देखो ये सुपरलेटिव है, ये पॉजिटिव है, नन कुछ नहीं है, ये है कंपैरेटिव।
जब भी हम किसी एडजेक्टिव में जो कि सिंगल सिलेबिक हो, यानी एक बार में उच्चारण करने वाला ऐसा शब्द हो जो किसी दूसरे शब्द से मिलकर नहीं बना हो, ऐसे शब्दों में हम कंपैरेटिव में ई आर लगा देते हैं और सुपरलेटिव डिग्री में ई एस टी लगा देते हैं। तो लॉन्ग में क्या लगा देंगे? E R. The longer the way the more will it be exerting. जितना ज्यादा लंबा रास्ता होगा उतना ही ज्यादा थकाऊ होगा। एक्सर्टिंग यानी थकाऊ, थकाऊ, थकाने वाला, मेहनती वाला। तो दोनों तरफ कंपैरेटिव डिग्री, ठीक है, दोनों तरफ कंपैरेटिव डिग्री है, द लॉन्गर और वहां पर द मोर। तो दूसरे सेंटेंस से पहचान सकते हैं। जैसे यहां पर अगर द प्लस कंपैरेटिव डिग्री है तो दूसरे वाक्य में भी द प्लस कंपैरेटिव डिग्री होनी चाहिए स्टार्टिंग में। चलिए आगे बात करते हैं। Dash movie was so absorbing that she began to weep. कोई एक ऐसी मूवी की बात हो रही है कि भाई वो रोने ही लग गई थी। कोई ऐसी मूवी के दो दोस्त मिलकर बैठकर बात कर रहे हैं जिसमें वो लड़की रोने ही लग गई थी। यानी दुनिया में बहुत सारी मूवीज हैं, उनकी उनमें से किसी की बात नहीं कर रही है, ये वो उस मूवी की बात कर रहे हैं जिसको ये देखने गए थे और वो लड़की रोने लग गई थी। यानी जो सिचुएशन है, सिचुएशन है वो सिचुएशन कैसी बन गई है, डेफिनाइट सिचुएशन बन गई है। जब भी हम दुनिया की सारी चीजों को छोड़कर उस स्पेसिफिक चीज की बात कर रहे हैं जो हमसे रिलेटेड है, जिसके बारे में हम थोड़ी बहुत डिटेल दे रहे हैं, तब हम उसको डेफिनाइट मानते हैं और उसके आगे क्या लगा देते हैं, द लगा देते हैं। ठीक है, जैसे आपने बोला यार I bought a book, I bought a book yesterday, यार कल मैंने एक किताब खरीदी, ठीक है खरीद ली, दुनिया में हजारों किताबें, इनमें से कोई सी भी एक किताब खरीदी। अब आप बोल रहे हैं भाई जो मैंने किताब कल खरीदी थी ना वो खो गई, तो अब आप कौन सी किताब की बात कर रहे हैं, जो आपने कल खरीदी थी। अब बुक के पहले ए नहीं आएगा, अब क्या आएगा, the book I bought yesterday is lost, भाई खो गई है, पता नहीं कहां गई। ऐसे ये बात है, वो मूवी जो सो एब्जॉर्बिंग, बहुत ज्यादा दिमाग खाने वाली थी, that she began to weep, वो मूवी कैसी थी, बहुत ज्यादा एब्जॉर्बिंग थी। तो आंसर क्या हो जाएगा, द। डैश पायलट्स, प्लूरल है, ध्यान देंगे, प्लूरल है, लेस किसी काम का नहीं है। द का मतलब जितने थोड़े हैं उतने, द का मतलब जितने भी थोड़े हैं उनकी एक साथ बात करनी, जितने थोड़े हैं उतने की एक साथ बात करनी हो तो द फ्यू लगाते हैं। दो सेंटेंस आते हैं जब भी हम द लिटिल या द फ्यू लगाते हैं। एक में चीज होने का जिक्र होता है, एक में चीज समाप्त होने का जिक्र होता है। भाई जितने सारे मेरे, जितने भी दोस्त मैंने आज तक बनाए वो सब बेकार हैं, ठीक है, ऐसे तो जितने हैं उतने की जब हम एक साथ बात करेंगे तो द फ्यू लगाते हैं। नेगेटिव कोई बात हो रही हो।
कौन सी बात हो रही हो? कोई नेगेटिव बात हो रही हो जिसमें न के बराबर वाला सेंस हो, नेगेटिव बात जिसमें न के बराबर वाला सेंस हो, तब हम काम में लेते हैं फ्यू। और जब सम या ए फ्यू, थोड़े बहुत, थोड़े बहुत, यानी पॉजिटिव वाली जब बात हो रही हो, नेगेटिव बात नहीं हो, थोड़ी बहुत पॉजिटिव बात हो, तब हम ए फ्यू का यूज करते हैं प्लूरल सेंस में। ये सबसे बड़ी बात है। तो a few pilots, a few pilots took part in the battle of Britain. Britain का जो बैटल हुआ था उसमें थोड़े बहुत पायलट्स ने क्या लिया था, हिस्सा लिया था। अगर न के बराबर न लिया होता तो एक कंडीशन और आगे सामने वाला देता, इसलिए दूसरी जगह से पायलट्स बुलाए गए, ऐसी लाइन आती, चाइना से बुलाए गए, ऐसी लाइन आ जाती, तब हम यहां पर फ्यू लगा देते। यानी कहीं ना कहीं सामने वाला पॉसिबिलिटी देगा कि भाई न के बराबर सेंस में मैं बात करना चाहता हूं, तो आप फ्यू लगाओ। थोड़े बहुत सेंस में बात कर रहा है, इसलिए हमने क्या लगाया है, ए फ्यू लगाया है। The correct passive voice, passive voice, passive voice यानी क्या करना है, एस वी ओ का ओ वी एस, और यहां पर वी थ्री लगाना है, और इसके पहले क्या लगाना है, सब्जेक्ट के पहले बाय लगाना है। इजी है। She will book a seat, भाई वो एक सीट बुक करेगी, ये हो गई वर्ब वाला पार्ट, ऑब्जेक्ट हो गया फॉर हर, उसके, उसकी मदर के लिए, इन द फर्स्ट रो, पहली रो में, कहां पर, पहली रो में, ये एडवर्ब हो गया, शी आपका सब्जेक्ट हो गया। चलिए टेंस पहले देख लेंगे आप। पैसिव वॉइस में कभी भी टेंस चेंज नहीं होता है, फ्यूचर है तो फ्यूचर, पास्ट है तो पास्ट, प्रेजेंट है तो प्रेजेंट। इसका सबसे पहले ध्यान रखेंगे। यहां पर क्या है, वॉज है गलत, यहां पर वर है गलत, यहां पर विल भी है हो सकता है, यहां भी विल भी है हो सकता है। क्या ध्यान रखना है, वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है सर, थर्ड फॉर्म। बुक की थर्ड फॉर्म क्या है, बुक्ड। क्या बुक की थर्ड फॉर्म बुक होती है? नहीं। ये लो, पांच से दस सेकंड लगी, काम हो गया अपना। अगर हमें किसी भी टॉपिक के बेसिक्स अगर अच्छे से पता है, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, वर्ब और टॉपिक में करना क्या है, ये चीजें अगर अपने को अच्छे से पता है तो अपने को ज्यादा अंदर जाने की जरूरत नहीं है। छोटी-छोटी चीजों से हम ऑप्शंस को उड़ाकर सीधा आंसर निकाल सकते हैं। जैसे मैंने अभी निकाला है आपके सामने, अंदर तो गया ही नहीं, सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट, ये तो किया ही नहीं है अभी तक, केवल टेंस में ही घुसा था और अपना आंसर आ गया और आपके सामने ही आया है, आपको अच्छे से पता है। अगला, the doctor said to Mrs Bharg, Mrs Bhargya, ठीक है, I have been warning you repeatedly. अब डायरेक्ट इनडायरेक्ट के जब सेंटेंस अपने पास है तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट के सेंटेंस में एक चीज ध्यान रखनी है, टेंस चेंज होता है। प्रेजेंट का पास्ट, पास्ट का पास्ट में ही रहता है, पास्ट सिंपल पास्ट परफेक्ट में, past continuous past perfect continuous में।
फ्यूचर भी आ जाता है वापस पास्ट में। कब तक आ जाता है सर? जब तक कि अपने पास यहां पर रिपोर्टिंग वर्ब में सेड लिखा हो, यानी पास्ट टेंस में रिपोर्टिंग वर्ब हो। पास्ट टेंस में है तो अपने को सबसे पहले क्या ढूंढना है यार, ये हैव बीन है ना, इसको तो सर हैड बीन में चेंज होना ही होना है, चाहे कोई भी काम कर लो आप, कुछ भी गणित लगा लो, ठीक है। हैड बीन यहां पर है, हैड बीन यहां पर है, हैड बीन यहां पर है, हैड बीन, ओ चारों में ही हैड बीन है। अरे सर आपकी तो ट्रिक फेल हो गई। नहीं, फेल नहीं हुई है। चलिए बात करते हैं। The doctor remind, the doctor reminded, the doctor reminded, the doctor reminded. भाई साहब चारों में ये भी चीज सेम है, रिपोर्टिंग वर्ब भी वही सही लगाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आई को हमें चेंज करना है द डॉक्टर में, डॉक्टर को ही भी मान सकते हैं और शी भी मान सकते हैं। क्या चारों में ही है? यहां पर ही है, यहां पर ही है, यहां पर आए है, गलत, ठीक है, गलत हो गया। और यहां पर she had been warning him, ये भी गलत है, यहां पर शी आ गया। तो या तो ए हो सकता है या बी हो सकता है। अब हम देखते हैं, the doctor remind Mrs Bhargya that he had been warning him repeatedly to avoid sweets. I have been warning you. अब यहां पर क्या आया? हिम। ये क्या है? मिसेस भार्ग्या। मिसेस है तो क्या आना चाहिए था? मिसेस है तो क्या आना चाहिए था? हर आना चाहिए था। देखो सिंपल सी बात है, और अपना आंसर आ गया बी, है ना, ज्यादा परेशान होने की जरूरत ही नहीं पड़ी है। आगे बढ़ते हैं, sentence number 24, dash is the word with a different sound. अब आ गया फोनेटिक वाला क्वेश्चन, डिफरेंट साउंड्स वाला या सिंबल्स वाला, phonetics. Half, charm, half, charm दोनों सेम है। फिर वॉक, ये है वॉक, वॉक, ओ का साउंड आ रहा है, ये है प्ला, आ, प्ला, चा, हा, तीनों में सेम है। अलग में क्या हुआ? वॉक, यानी इसमें ये वाला निशान आए, निशान आएगा, सिंबल आएगा, ठीक है। तो अपने आप ही आपका आंसर हो गया। डिफरेंट साउंड पूछ रहा है, डिफरेंट हो गया वॉक। चलिए, रीइंफोर्समेंट, पुनर्बलन या सु दोबारा सुदृढ़ीकरण जो करते हैं अपन, उससे क्या होता है? उससे सामने वाले का बिहेवियर अच्छा हो जाता है, रेलेवेंट बिहेवियर एनकरेज होता है। चलिए, the teaching should be related to real life situation. Simple सी बात है, एक अप्रोच है जिसको आप याद रखेंगे। वो अप्रोच हमेशा ये कहती है सीएलटी कि भाई आपकी जो टीचिंग है ना वो रियल लाइफ सिचुएशन बेस्ड होनी चाहिए, बच्चों की रियल लाइफ में काम आनी चाहिए ताकि बच्चा कनेक्ट कर पाए और उसको और अच्छे से बच्चा सीख पाए। तो ये हो गया कम्युनिकेटिव, सिंपल सी बात है CLT. Spur, S P R, spur is an example of, ध्यान रखेंगे स्पर।
S P R, S P R, एक साथ कितने कॉन्सोनेंट्स हैं? तीन कॉन्सोनेंट्स हैं। एक साथ कितने कॉन्सोनेंट्स हैं? तीन कॉन्सोनेंट्स हैं। बीच में कोई भी वॉवल नहीं है, बीच में कोई भी वॉवल नहीं है। तो ऐसे कॉन्सोनेंट्स को हम बोलते हैं consonants, consonant cluster. Consonant cluster जब दो या मैक्सिमम तीन जो कॉन्सोनेंट्स हैं एक साथ रखे जाते हैं बिना किसी वॉवल के बीच में लाए, और उनका प्रोनाउंसिएशन, उनका उच्चारण एक साथ करना पड़ता है, उनका उच्चारण एक साथ करना पड़ता है, तब हम ऐसे वर्ड को या ऐसे वर्ड स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं? कॉन्सोनेंट क्लस्टर बोलते हैं। जैसे एस पी आर का एग्जांपल ले लो, स्प्राइट ले लो, ठीक है, इस तरह से ले लो। स्पिरिट ले लो, स्पिरिट में कितने हैं? दो है। स्पिरिट में कितने हैं? दो हैं, ठीक है। ऐसे सी एल ले लो, जैसे क्लोज, दो तो आ जाते हैं, मैक्सिमम तीन कॉन्सोनेंट आ सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये हो सकता है सी एल क्या है, तो ध्यान रखेंगे दो कॉन्सोनेंट है, बीच में वावल नहीं है, तो ऐसी कैटेगरी को हम बोलेंगे consonant cluster. A room without books, ओ भाई, a room without books is as a body of a man without soul. ऐसा किसने कहा कि अगर एक कमरे में किताब नहीं है, इसका मतलब क्या है? अ मैन विदाउट सोल, कि एक मैन की बॉडी है लेकिन उसमें आत्मा नहीं है। ऐसी बात किसने कह दी? ऐसी बात इन भाई साहब ने कह दी। फैक्चुअल क्वेश्चन है। Evaluation does not help. Evaluation किस चीज में हेल्प नहीं करता है? इवेल्युएशन से बच्चे का मेंटल लेवल नहीं बढ़ता है। हाँ, बच्चे का लेवल पता चल जाता है इवेल्युएशन से, मूल्यांकन से। प्रमोट, स्टूडेंट्स प्रमोट होते हैं इवेल्युएशन से। डायग्नोस प्रॉब्लम, और प्रॉब्लम का क्या होता है? डायग्नोस होता है। प्रॉब्लम पता चल जाती है कि क्या प्रॉब्लम है, मेंटल लेवल नहीं बढ़ता है। ठीक बात। Next, speak, read aloud, write, utterance, perform task are क्या है ये? स्पीक यानी क्या कर रहे हैं हम? कोई चीज बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, मुंह से बाहर निकल रही है, सामने वाले तक पहुंच रही है, यानी हम आवाज प्रोड्यूस कर रहे हैं और सामने वाले तक पहुंचा रहे हैं। रीड अलाउड, जोर जोर से पढ़ रहे हैं तब भी हमारी आवाज सामने वाले तक पहुंच रही है। लिख रहे हैं तो लिख कर भी हम किसी को दे सकते हैं तो उस तक हमारी बात पहुंच रही है। अटरेंस, कोई शब्द का उच्चारण हो गया। परफॉर्म टास्क, टास्क परफॉर्म करेंगे तो भी सामने वाले को पता चलेगा, है ना। जैसे मैं बोलूं दिल है हिंदुस्तानी, दिल है हिंदुस्तानी, इस तरह से कुछ मैं एक्ट करके बोलूं तो सामने वाले को पता चलेगा हाँ कुछ ना कुछ ये कम्युनिकेट कर रहा है। यानी ये सारी जो स्किल्स हैं कुछ ना कुछ प्रोड्यूस कर रही हैं, यानी ये क्या है? प्रोडक्टिव स्किल्स हैं। रिसेप्ट, रिसेप्टिव स्किल्स में क्या है? हम चीजें रिसीव करते हैं, हम सुनते हैं, केवल पढ़ते हैं, पढ़कर बोलते नहीं हैं। तो वो चीजें किसमें आती है? रिसेप्टिव स्किल्स में आती है। यहां पूछ रहा है प्रोडक्टिव टेस्ट वगैरह, तो प्रोडक्टिव टेस्ट में आ जाती है। कौन कौन सी चीजें?
बोलना, रीड अलाउड, राइट, अटरेंस और परफॉर्म टास्क। क्लियर है? तो इस तरीके के जो क्वेश्चंस हैं रीट लेवल 2 में लैंग्वेज 1 में पूछे गए थे 2021 वाले पेपर में। इसी तरह हम और क्वेश्चन सॉल्व करते रहेंगे और क्लासेस में अच्छे से पढ़ेंगे। आप जुड़े रहिए मिशन ज्ञान के साथ। Thank you so much.